पिक्चर चालू करो बे।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता।
मुझे ये बताइए कि उत्तर प्रदेश का कारण क्या है जो अयोध्या में भी बीजेपी हार गई?
अभी बताता है भाई, अभी बताता है। अभी तूने गाड़ में उंगली किया ना, अभी बताता है।
क्या जी हमें बधाई नहीं देंगी जीतने की?
वो तो मैं दे चुकी हूँ।
धन्यवाद, वही तो चाह रहा हूँ जनता के सामने कम से कम।
अरे
अच्छा
तू समझा? हाँ। नहीं तू समझा नहीं
भाई, आप आप आपने आप देर से आए हैं, मैं तो तीन दिन से बधाई दे रही हूं।
लगता है ना। <laughs> मैं मैं तो बधाई और धन्यवाद। दरअसल में देखो, भारतीय जनता पार्टी मुद्दों पे नहीं थी, और जबकि आपने देखा होगा समाजवादी पार्टी, इंडिया गठबंधन, उत्तर प्रदेश हमेशा मुद्दों पे बात करता रहा, और हमारे मुद्दों को लेके हमारे साथी और हमारे अच्छे मित्र भी हैं सुधांशु जी, उस मुद्दों को लेके वो महंगाई दर खोजते रहे और हम महंगाई गिनाते रहे कि महंगाई कितनी है। वो दर में अटक गए और दर में अटकने से वो दर दर भटक गए उत्तर प्रदेश
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
के अंदर में। अगर वो महंगाई पे बात कर लेते, महंगाई की चर्चा कर लेते, जनता के मुद्दों को समझ जाते, तो शायद आज उनको परेशानियों को नहीं देखना पड़ता।
बात तो सही है। <laughs>
वो उन्होंने को लगा कि प्रभु राम उनका उनकी नैया पार करेंगे, तो देखो प्रभु राम भी समझ गए थे कि उत्तर प्रदेश के अंदर में ये प्रभु राम के नाम पे राजनीति कर रहे हैं, उनका सम्मान अगर करते, अगर उनकी आस्था की, तो धर्म तो हमारा आस्था का विषय था, राजनीतिक विषय था नहीं। इसलिए अयोध्या में भी देखे प्रभु राम ने इनको आशीर्वाद नहीं दिया, वहाँ भी इनको हरा दिया। चित्रकूट में भी जाइए, इनका हाल वही हुआ है।
अरे बस कर, रुलाएगा क्या?
तो मुझे लगता है कि अब भारतीय जनता पार्टी को कम से कम ये समझ में आ जाना चाहिए कि देश मुद्दों पे जनता चाहती है कि मुद्दों पे बात हो, जनता के संबंधित जो समस्याएं हैं उनका समाधान करें, जनता के दर्द को समझें, जनता की तकलीफ को समझें। ये तकलीफ वो नहीं समझ पाए, ये सिर्फ सत्ता के चक्कर में आ, जनता के साथ ही राजनीति करते रहे, तो जनता ने इनके साथ राजनीति कर दी। दिक्कत ये है, ये राजनीति जनता के साथ कर रहे थे, जनता को घुमा रहे थे इधर उधर की बातें करके, मीट मुर्गा मछली मंगलसूत्र और बाबरी ताला, तो जनता ने इनके वोट पे ताला लगा दिया।
अच्छा,
अब अब ये ताला कहीं और लगाना की बात कर रहे थे, जनता ने कहा अच्छा ये ज्यादा इधर उधर की बातें कर रहे हैं, हमारे मुद्दों पे बात नहीं कर रहे हैं, तो इनके तो हाँ।
समझ समझ अब भी नहीं मुझे आ रहा कि जनता ने यहां उत्तर प्रदेश में ताला लगा दिया, बिहार में ताला लगाना भूल गए,
हाँ। हम्म।
ये बिक गई है।
नहीं, बंगाल में लगाया,
उत्तराखंड में लगाना भूल गए, हिमाचल, या आप कह रहे हैं, या आप के महाराष्ट्र में लगाया, तमिलनाडु में तो हमेशा से हमेशा।
वेस्ट बंगाल में लगाया, महाराष्ट्र में लगाया, तमिलनाडु में लगाया, क, क, हाँ।